नमस्कार, prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। सपा प्रमुख अखिलेश यादव और आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी पश्चिमी मेरठ से चुनावी हुंकार भरेंगे। सपा आरएलडी गठबंधन के बाद दोनों नेता एक साथ पहली बार मंच पर नजर आएंगे। इस दौरान 36 गांवों के अलग अलग समाज के लोग चौधरी जयंत सिंह और अखिलेश यादव को मंच पर पगड़ी बांधेंगे, जिसके जरिए पश्चिमी यूपी को सियासी संदेश देने की रणनीति बनाई गई है। तो मेरठ में रैली करेंगे अखिलेश और जयंत। दोनों गठबंधन के बाद पहली बार मंच साझा करते हुए नजर आएंगे, जिसमें उनको पगड़ी बांधते हुए नजर आएंगे चौधरी समाज के लोग। आपको बता दें कि इस दौरान 36 गांवों के अलग अलग समाज के लोग चौधरी जयंत सिंह और अखिलेश यादव को मंच पर पगड़ी बांधेंगे। इसके जरिए पश्चिमी यूपी को सियासी संदेश देने की रणनीति है। आपको बता दें कि दोनों की ही अपने अपने जो वोट बैंक हैं वो दोनों अब एक साथ आ गए गठबंधन की वजह से। पहली बार दोनों एक साथ मंच पर नजर आएंगे। ये चुनावी रणनीति कह सकते हैं हम इसे, क्योंकि चुनावी दौर है और ऐसे में सपा छोटे छोटे दलों के साथ गठबंधन कर बीजेपी को सत्ता से हटाने की पूरी कोशिश कर रही है। सपा प्रमुख अखिलेश यादव और आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी पश्चिमी मेरठ से चुनावी बिगुल फूंकते हुए नजर आएंगे। आज दोनों की एक साथ रैली है और सपा आरएलडी गठबंधन के बाद दोनों एक साथ पहली बार ये मंच पर नजर आएंगे। 36 गांवों के अलग अलग समाज के लोग चौधरी जयंत सिंह और अखिलेश यादव को मंच पर पगड़ी बांधेंगे। अगर बात करें चौधरी जयंत सिंह की तो इनके पास एक अच्छा खासा वोट बैंक है और अखिलेश का नाम तो वैसे भी यूपी में हर कोई जानता है, लेकिन जिस तरह से काबिज हुई है बीजेपी सत्ता में, उसको हटाने के लिए सपा पूरी कोशिश कर रही है और अलग अलग दलों के साथ गठबंधन कर अपनी ताकत को और बढ़ाने की कोशिश में है। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं। विभांशु, क्या कुछ जानकारी है दोनों के गठबंधन के बाद आज जो मंच पर नजर आएंगे एक साथ, तो क्या कुछ देखने को मिल सकता है?
उत्तर प्रदेश की राजनीतिक सरगर्मियां गर्म हो चुकी हैं। वहीं आज अखिलेश यादव और जयंत चौधरी की लखनऊ में कई मुलाकातों के बाद आज मेरठ में संयुक्त रैली है, जिसमें जयंत ने 40 से 50 सीटों की पेशकश की और उन्हें अगर अटकलों की बात करें तो लोगों से पता चल रहा है कि 30 से 35 सीट उन्हें दिए जाएंगे और यहां से पश्चिम उत्तर प्रदेश का एक राजनीतिक मंच तैयार होगा समाजवादी पार्टी के लिए।
जी
जी,
जी, तो जिस तरह से दोनों अपने वोट बैंक शेयर करेंगे और बीजेपी को सत्ता से हटाने की कोशिश में जुटे हुए हैं, तो आज जिस तरह से दोनों के ही जो कार्यकर्ता है और भीड़ देखने को मिलेगी, किस तरह का नजारा देखने को मिलेगा?
आज अब हम देख सकते हैं कि किसान आंदोलन एक प्रभाव डालेगा, वहां भीड़ अच्छी खासी रहेगी। जो बीजेपी से नाखुश लोग हैं वो समाजवादी की तरफ रुख डाल रहे हैं और ये सब कुछ हमें देखने को मिलेगा।
जी, तो ये भी बताया जा रहा है कि 36 गांवों के अलग अलग समाज के लोग भी वहां मौजूद रहेंगे और पगड़ी बांधेंगे, तो इससे क्या कुछ संदेश जा सकता है?
इससे पश्चिम उत्तर प्रदेश में पगड़ी का बहुत ही महत्व है और इस पगड़ी बांधने से हम कह सकते हैं कि उधर से जनादेश तैयार हो सकता है।
जी, तो जनता के बीच किन बातों को भी कह सकते हैं अखिलेश और जयंत?
अखिलेश अपने पुराने काम और इन्हीं पर चर्चाओं करेंगे और जयंत और युवा की जोड़ी अब इस बार उत्तर प्रदेश चुनाव में अपना दम दिखाएगी।
जी, तो विभांशु, जिस तरह से अखिलेश के साथ चौधरी जुड़ चुके हैं और दोनों का गठबंधन हो गया है, इससे कितना फायदा हो सकता है सपा को?
अगर बात करें तो पश्चिम उत्तर प्रदेश में आरएलडी का अच्छा खासा जनादेश है, तो अखिलेश यादव के गठबंधन से जो किसान आंदोलन में एक जनादेश तैयार हुआ है वो साफ तौर पे कह सकते हैं कि आरएलडी और सपा के गठबंधन को फायदा देगा।
जी, विजय रथ यात्रा के बारे में क्या कहेंगे?
विजय रथ यात्रा में आपने तमाम जगहों पे देखा कि किस तरह से जन सैलाब उमड़ रहा है। उससे साफ तौर से कह सकते हैं कि पश्चिम उत्तर प्रदेश में जयंत और अखिलेश की जोड़ी कहीं लोगों को ज्यादा पसंद आएगी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु जुड़े थे। तो लगातार सपा अपनी ताकत को बढ़ाने की कोशिश में जुटी हुई है और बात करें चुनावी तैयारियों की तो अलग अलग पार्टियों के साथ गठबंधन तो कर ही रही है, अलग अलग वोट बैंक को बढ़ाकर अपनी ताकत को बढ़ा रही है। अलग अलग वो चाहे समाज की बात हो, जाति धर्म का मुद्दा हो या फिर विकास का मुद्दा हो या फिर सरकार को घेरना हो, किसी भी मुद्दे को लेकर पीछे नहीं छोड़ रही है और हर जगह नजर आ रहे हैं अखिलेश और अलग अलग जिलों में जाकर अपनी विजय रथ यात्रा के साथ जा रहे हैं, जनता के बीच मौजूद होकर अपने पुराने कामों को गिना रहे हैं, अपनी उपलब्धियों को गिना रहे हैं और सरकार पर, मौजूदा सरकार पर निशाना साधते हुए भी नजर आते हैं। वहीं आज ये पहली बार है जब पश्चिमी यूपी, जहां पे जयंत चौधरी और का अच्छा खासा पकड़ देखने को मिलती है, तो वहां पे अखिलेश और जयंत चौधरी एक साथ मंच पर नजर आएंगे। पश्चिमी यूपी में अखिलेश और जयंत एक साथ हुंकार भरते हुए नजर आएंगे और इससे कह सकते हैं कि सपा को कुछ फायदा होगा, क्योंकि गठबंधन से हमेशा देखा गया है कि जरूरी नहीं है कि फायदा ही हो, क्योंकि जब ऐसा होता है गठबंधन करती है कोई भी पार्टी तो उससे जनता पे अच्छा असर भी पड़ता है और बुरा असर भी पड़ता है, क्योंकि अच्छा असर ये होता है कि अब जनता जिसको वोट देना चाहती है वो किसी पार्टी के साथ जुड़ जाती है तो वोट बैंक बढ़ जाता है। लेकिन बुरा असर ये होता है कि जब कई नेता एक साथ हो जाते हैं तो जनता ये सोच में पड़ जाती है कि आखिर हम इसको वोट देना चाहते हैं, दूसरी पार्टी को वोट नहीं देना चाहते हैं। तो कई बार ऐसा भी होता है, अच्छा बुरा दोनों परिणाम देखने को मिलता है। लेकिन 2022 का विधानसभा चुनाव काफी अहम है, तो इसमें गठबंधन का कैसा असर देखने को मिलेगा ये वक्त बताएगा। लेकिन आज जिस तरह से हुंकार भरते हुए नजर आएंगे दोनों नेता एक साथ और जो भारी भरकम भीड़ इकट्ठा होने वाली है वो ये दिखाएगी कि कितना दमखम दिखाने वाली है सपा गठबंधन के साथ आने वाले चुनावों में। विजय रथ यात्रा के साथ अलग अलग जिलों में जा रहे हैं अखिलेश और अलग अलग पार्टियों के साथ जिस तरह से गठबंधन कर रहे हैं ये बता रहा है कि तैयारियां तेज है सपा की। और इस खबर में अब हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता नितिन जुड़ चुके हैं। नितिन, जिस तरह से आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी और अखिलेश यादव दोनों एक साथ आज मंच पर मौजूद रहेंगे, तो किस तरह का नजारा देखने को मिलेगा और इससे जो गठबंधन कर रही है सपा, इससे बीजेपी को कितना फर्क पड़ेगा?
देखिए, आज जहां पर ये रैली है वो मेरठ का वो इलाका है या फिर उत्तर प्रदेश का वो बेल्ट है जिसे पश्चिम बेल्ट कहा जाता है। और इस पश्चिम बेल्ट में जो किसान वोट बैंक है, जो जाट वोट बैंक है, जो नॉन जाटा वोट बैंक है, ये सबसे ज़्यादा अहम रहा है। 2017 का विधानसभा चुनाव अगर हम देखें तो ये पूरा का पूरा जो वोट बैंक था और पश्चिम का ये जो बेल्ट था, ये कहीं ना कहीं बीजेपी के सपोर्ट में बड़े पैमाने पर गया था और बम्पर वोटिंग जो थी वो बीजेपी के खेमे में हुई थी। इस बार कहीं ना कहीं कुछ ऐसे मुद्दे हैं जिन मुद्दों को लेकर के कहीं ना कहीं जो भाजपाई हैं या फिर मौजूदा सरकार है उससे वहां की जो जनता है, जो किसान है, वो काफी नाराज हैं। जिसमें सबसे अहम अगर हम आपको बताएं तो कृषि कानून, हालांकि सरकार ने उसे वापस ले लिया है, लेकिन एक साल से ज्यादा जो किसानों का प्रदर्शन हुआ है उससे कहीं ना कहीं वहां का जो पश्चिम बेल्ट है वो काफी नाराज है। वहां का जो लोकल वोटर है, जो किसान है, वो काफी नाराज है। दूसरी चीज, यही किसान आंदोलन वापस होने के बाद भी कुछ ऐसे प्रमुख मुद्दे हैं जिनको लेकर ये जो किसान है वो अभी भी प्रदर्शन कर रहे हैं, और वो है सबसे अहम एमएसपी।
जी
एमएसपी को लेकर भी अभी किसान जो है वो प्रदर्शन कर रहे हैं। इसके अलावा जो गन्ना किसान है, क्योंकि पश्चिम का ये जो बेल्ट है यहाँ पर सबसे ज्यादा जो गन्ना किसान है उनका भुगतान अभी भी नहीं हुआ है, ऐसा इनका कहना है, और इसको लेकर भी वो लगातार सरकार से नाराज है। तो ये तीन प्रमुख चीजें हैं जो कि कहीं ना कहीं किसानों की नाराजगी का प्रमुख कारण बने हुए हैं और इसका पूरा का पूरा जो खामियाजा है वो मौजूदा सरकार को झेलना पड़ सकता है।
जी
दूसरी अहम चीज, आज जो रैली है जहां पर अखिलेश यादव और आरएलडी के प्रमुख जयंत चौधरी एक साथ रहने वाले हैं, इस रैली से साफ तौर पर यह साबित हो जाएगा कि जयंत चौधरी, क्योंकि पश्चिम की पार्टी है जयंत चौधरी की आरएलडी, और वहां पर काफी मजबूत है, किसानों का अच्छा खासा सपोर्ट रहा है और किसान आंदोलन के दौरान भी जयंत चौधरी कई बार उनके बीच गए हैं, कई बार उनके ऊपर लाठियां भी चली हैं। तो ऐसे में अब ये साफ साबित हो गया है कि अखिलेश यादव के साथ इस बार के चुनाव में जयंत चौधरी और आरएलडी जाने वाली है। अहम बात यह है कि इसके पहले राजधानी लखनऊ में 2 से 3 बार जयंत चौधरी और अखिलेश यादव की मुलाकात हो रखी है और उस मुलाकात में ये साफ तौर पर बताया गया है कि कुछ बातों को लेकर जो जिक्र था, जो चर्चाएं थी वो चल रही थी, जिसमें सबसे अहम था कि 30 से 35 सीटों को लेकर के कुछ अनुमान लगाया जा रहा था कि इतनी सीटें जो हैं वो आरएलडी समाजवादी पार्टी से मांग रही है, लेकिन सीटों पर जो गुंजाइश थी वो लगभग नहीं बन पा रही थी।
जी
और ये कहा जा रहा था कि बीते महीने की 26 तारीख को एक प्रमुख संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करके ये दोनों नेता साफ तौर पर इस बात को साबित कर देंगे कि हमारा जो गठबंधन है वो हो गया है और सीटों पर भी हमारी जो बात है वो बन गई है। लेकिन वो प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हो पाई और उसके बाद जयंत चौधरी एक बार फिर से राजधानी लखनऊ आए थे, अखिलेश यादव से उनकी मुलाकात हुई थी और उसके बाद आज की ये रैली है।
जी
तो साफ तौर पर एक मंच पर अब ये सिद्ध हो जाएगा, ये बता दिया जाएगा कि पूरब में अखिलेश यादव को जहां पर ओम प्रकाश राजभर, महान दल के संजय सिंह, इस तरह की बड़ी पार्टियों, छोटी पार्टियों का सपोर्ट मिल चुका है पूरब में, तो उसी दौरान अब जो पश्चिम का क्षेत्र है उस पश्चिम में आरएलडी के साथ साथ जो किसानों का सपोर्ट है, जो पश्चिम के बेल्ट के लोगों का सपोर्ट है, वो भी समाजवादी पार्टी के साथ रहेगा।
जी
और ऐसे में अब पूरी कोशिश यही है कि पूरब से लेकर पश्चिम समाजवादी पार्टी अपनी फतेह करने में लगी हुई है और अखिलेश यादव उसी को देखते हुए आज जनता को संबोधित करेंगे।
जी
शिखा,
जी नितिन, जिस तरह से दोनों एक मंच पे आके ये तो साबित कर रहे हैं कि सीटों की जो बात थी वो पूरी साफ हो चुकी है कि हाँ सीटों को लेकर अब कोई विवाद नहीं होगा, लेकिन जिस तरह से किसानों का मुद्दा अखिलेश उठाते रहे हैं, तो क्या अब कोई ऐसा मतलब दावा या वादा कर सकते हैं कि मैं सत्ता में आऊंगा तो किसानों के लिए ये काम करूंगा या एमएसपी को लेकर कानून बनाऊंगा? जिस तरह से सरकार से नाराज है किसान, तो क्या अखिलेश इसे मुद्दा बना रहे हैं?
देखिए, बिल्कुल साफ तौर पर अखिलेश मुद्दा बना रहे हैं, क्योंकि कृषि कानून जिस दिन वापस हुआ था उस दिन भी अखिलेश यादव ने कहा था कि सरकार आखिर 1-1.5 साल का इंतजार क्यों कर रही थी। एक बड़े पैमाने पर किसानों ने अपनी जान गंवा दी, जिसमें 600 से 700 किसान थे जो प्रदर्शन के दौरान अपनी जान गंवा चुके हैं। जाड़ा, गर्मी, बरसात, ये किसान बैठे रहे थे सड़क पर और सरकार इन्हें नहीं पूछ रही थी।
जी
एमएसपी की बात अगर करी जाए शिखा, तो एमएसपी स्टेट
स्टेट गवर्नमेंट के हाथ में नहीं है, हालांकि एमएसपी को बढ़ाया घटाया
जा सकता है, लेकिन जिस एमएसपी के मोहर की बात कही जा रही है कि एमएसपी मिलना चाहिए किसान को, न्यूनतम समर्थन मूल्य, वो कहीं ना कहीं केंद्र से ही पास हो सकता है। उसका अध्यादेश जो है वो केंद्र और संसद और राज्यसभा, लोकसभा से पास होकर प्रेसिडेंट के पास जा सकता है। तो इसका जो कानून है ये कहीं ना कहीं केंद्र में ही बनेगा, उसमें स्टेट गवर्नमेंट का कोई भी हाथ नहीं होता है। स्टेट गवर्नमेंट खाली इस जो एमएसपी है इसे घटा बढ़ा सकती है, इससे ज़्यादा और कुछ नहीं कर सकती है। और सही तरीके से जो किसान है उनका जो भी अनाज है, जो भी धान है, जो भी फसल है, उसको सही तरीके से क्रय केंद्रों पर खरीदा जाए, बेचा जाए, ये बताया जा सकता है।
जी
अखिलेश यादव गन्ना किसानों के लिए जरूर कुछ बोल सकते हैं, क्योंकि गन्ना किसानों का बड़े पैमाने पर जो भुगतान है वो अभी भी बाकी है और पश्चिम में ज्यादातर जो गन्ना किसान हैं वो अपनी समस्याओं से जूझ रहे हैं।
जी
उन्होंने सरकार के से कई बार सवाल भी पूछे कि हमारा जो भुगतान है वो कब किया जाएगा। तो अखिलेश यादव कहीं ना कहीं यहाँ पर जो गन्ना किसान है उनके लिए कुछ जरूर बात कर सकते हैं। और इसके अलावा लगातार जिस तरह से जो एक्सप्रेसवे की बात होती रही है, क्योंकि उत्तर प्रदेश में इस वक्त विकास के लिए बात कही जा रही है, सरकार ने, मौजूदा सरकार ने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे बना दिया है, लेकिन अखिलेश यादव की जब जब हम सुने तो कहीं ना कहीं अपने आगरा एक्सप्रेसवे की बात करते हैं, यमुना एक्सप्रेसवे जो मायावती ने बनवाया था उससे कनेक्ट करने के बाद किस तरह से उस पर जो आवागमन है वो सुदृढ़ हुआ है, जो लोग आ रहे हैं जा रहे हैं, जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो मजबूत हुआ है, जो टूरिज्म है वो बढ़ा है।
जी
तो ऐसे में कहीं ना कहीं ये विकास की बात भी अखिलेश यादव कहेंगे कि आगरा एक्सप्रेसवे या जो पश्चिम में जिस तरह से विकास सरकार ने करवाया था, बीती सरकार ने, समाजवादी पार्टी ने, उसके भी काम गिनवाते हुए अखिलेश यादव नजर आएंगे आज।
जी, तो नितिन, क्या नजर आ रहा है कि जितनी पार्टियों के साथ गठबंधन हुआ है वो काफी है सपा के लिए, या फिर और भी अन्य दलों के साथ गठबंधन कर सकते हैं अखिलेश?
देखिए, गठबंधन हो जाना, रैलियां कर देना, ये चुनाव में जीत का प्रमाण नहीं हो सकता। सबसे पहली बात तो शिखा ये है, क्योंकि अगर आप गठबंधन कर रहे हैं और आपकी रैलियों में भीड़ इकट्ठा हो रही है तो ये नहीं कहा जा सकता कि वो भीड़ आपको वोट देने के लिए ही आई है।
जी
कई बार देखा गया है कि भीड़ आपको सुनने आती है, नेता को देखने आती है, कई बार कुछ और चीज़ों की वजह से भीड़ इकट्ठा होती है।
जी
लेकिन अगर कह दिया जाए कि ये आपको वोट में कन्वर्ट कर देंगे तो ये शायद सही तरीके से नहीं होगा, सही बात नहीं होगी।
जी
लेकिन हाँ, जिस तरह से जनसमूह इकट्ठा हो रहा है अखिलेश यादव के साथ जब वो रथ यात्रा कर रहे हैं, क्योंकि यात्राओं में और रैलियों में भी फर्क हो गया है। अखिलेश यादव रैलियां नहीं कर रहे हैं, हालांकि आज उनकी रैली है, लेकिन रथ यात्राओं पर उन्होंने ज़्यादा फोकस किया है। उनकी विजय रथ यात्रा जो निकली थी उसमें वो जगह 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 पर रुके थे और इस दौरान जगह जगह कार्यकर्ताओं से उनकी मुलाकात हुई थी, पब्लिक से उनकी मुलाकात हुई थी।
बिल्कुल
तो ऐसे में जो अलग अलग जिलों के लोग थे उनसे भी वो मुखातिब होते हुए आए थे। तो ऐसे में जो जनसमूह उन्हें मिल रहा है उसका फुल सपोर्ट, उसका सपोर्ट मिलेगा या नहीं मिलेगा ये तो चुनाव के दौरान, वोटिंग के दौरान ही पता चलेगा। लेकिन हाँ, पूरब से लेकर पश्चिम तक छोटी छोटी पार्टियों के साथ गठबंधन करके ये कहीं ना कहीं ये बता रहे हैं कि उत्तर प्रदेश का जो चुनाव है वो दो खेमों में है, एक बीजेपी और दूसरा समाजवादी पार्टी का जो अलायंस है उसके खेमे में।
जी
देखना ही होगा कि कौन ज्यादा मजबूत है। शिखा,
जी बिल्कुल। जिस तरह से हम भी ये देख रहे हैं कि हमारे रिपोर्टर्स जा रहे हैं ग्राउंड पे और ये बात सामने निकलकर सामने आ रही है कि दो ही लोगों का नाम लेते हुए जनता नजर आ रही है, या तो बीजेपी या तो सपा, इन दोनों में कांटे की टक्कर देखने को मिल रही है, तो बाकी पार्टियां कहाँ हैं, ये भी एक बड़ा सवाल है।
देखिए, बाकी पार्टियों की बात करी जाए तो कहीं ना कहीं वो भी बहुत ही अहम है। हम मायावती को नहीं भूल सकते, क्योंकि बसपा का कोर वोटर जो है वो हमेशा से बसपा के साथ रहा है।
जी
हालांकि 2017 के चुनाव में बताया जा रहा है और 2012 के चुनाव में, 2012 के चुनाव में बताया जा रहा था कि समाजवादी पार्टी के पास ये कोर वोटर चला गया था।
जी
2017 में बताया जा रहा है कि ये बीजेपी के साथ चला गया था। लेकिन जब सपा और बसपा को दोनों को इन्होंने देख लिया है तो अब इनके सामने कोई और ऑप्शन नहीं बचता है। और अब कहीं ना कहीं ऐसा लग रहा है कि एक बार फिर से बसपा के पास ये दलित वोटर, ये जो इनका कोर वोटर है वो वापस आएगा। कल मायावती ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके भी साफ तौर पर इस बात को सिद्ध कर दिया है कि आने वाले दिनों में जो उत्तर प्रदेश का चुनाव है उसमें बसपा अपना संगठन मजबूत करने में लगी हुई है।
जी बिल्कुल
लगातार कोशिशें हैं बसपा की तरफ से कि बेहतर काम किया जाएगा। आने वाली, अगर वो सरकार में आते हैं, सत्ता में आते हैं, तो इस बार वो स्मारकों पर फोकस नहीं करेंगे, इस बार वो जनता के विकास पर फोकस करेंगे और सर्वजन के विकास पर फोकस करेंगे। तो ये एक पहली चीज़ हो गई।
जी
दूसरी चीज़ हम भूल नहीं सकते, क्योंकि बसपा ने भी 2007 का चुनाव था उसमें 202 सीटें जीती थीं। तो ये भी हम नहीं भूल सकते कि बहुजन समाज पार्टी और मायावती 4 बार मुख्यमंत्री रह चुकी हैं उत्तर प्रदेश की।
जी
बहुत बड़ा विकास उनके नाम भी लिखा हुआ है उत्तर प्रदेश का, इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत उन्होंने भी किया है।
बिल्कुल
तो हम नहीं भूल सकते कि ऐसा हो सकता है कि वो लड़ाई से बाहर रहें। लेकिन ये कहना मुश्किल है कि उत्तर प्रदेश का चुनाव मल्टी कॉर्नर हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि ये सेमी पोलर चुनाव होने जा रहा है। और इस बार जो एनडीए अलायंस है, जिसमें बीजेपी का जो अलायंस है और इसके अलावा जो समाजवादी पार्टी का अलायंस है, वो काफ़ी मजबूत दिख रहा है। हालांकि बसपा भी अपनी धीरे धीरे कोशिशें संगठन को मजबूत कर रही है, लेकिन सबसे अहम बात यह है कि बसपा के कई सारे बड़े नेता जो हैं वो पार्टी को छोड़ रहे हैं, जैसा कि कल रात में भी हुआ है।
जी
जो तिवारी परिवार है गोरखपुर का, जिसमें कुशल तिवारी हैं, हरिशंकर तिवारी के बेटे रहे हैं, सांसद रहे हैं, इसके अलावा उनके रिश्तेदार भी कई सारे रहे हैं जो पूर्व विधायक रहे हैं, उन सबको पार्टी ने, बसपा ने निष्कासित कर दिया है।
बिल्कुल।
और ये सुनने में आ रहा था कि ये लोग समाजवादी पार्टी में जाने की सुगबुगाहट इनके बीच से आई थी और इसी वजह से बसपा ने इन्हें निष्कासित कर दिया। तो लगातार दल बदलने और दल छोड़ने का भी जो काम है वो बसपा में जारी है और निष्कासन की प्रक्रिया भी जो है वो चल रही है। तो चुनाव के दौरान अगर इस तरह की चीज़ें होंगी तो ये कहीं ना कहीं वोट काटने का काम बहुत सही तरीके से करती हैं।
जी नितिन, जिस तरह से सपा तो अपनी रैलियां जोर शोर से कर रही है, विजय रथ यात्रा भी लेकर जा रही है, वहीं बीजेपी भी कोई कसर नहीं छोड़ रही है। अगर इतना ही नहीं, लगातार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूपी के दौरे पर है और कई बड़ी सौगातें दे रहे हैं, जैसे कि आज भी वो कई सौगातें देने वाले हैं जनता को। क्या कहेंगे इसमें, किसकी ओर जनता झुकाव करेगी? जिस तरह से विकास कार्यों की बात हो रही है कि इस बार के चुनाव विकास को लेकर किए जाएंगे, विकास को देखते हुए ही चुनाव होगा, तो जिस तरह से विकास करती हुई बीजेपी नजर आ रही है, तो क्या उसके ऊपर उसको देखते हुए वोट दिए जाएंगे या फिर जो नाराजगी देखने को मिली है जनता की उससे कुछ नुकसान हो सकता है बीजेपी को?
देखिए, चुनाव में कहीं ना कहीं समस्याएं दोनों तरीके की होती हैं। कुछ लोग ऐसे हैं जो विकास के नाम पर वोट देते हैं, लेकिन वो विकास के नाम पर वोट देंगे ये कहना बहुत मुश्किल है। अगर विकास के नाम पर सरकारें रिपीट होती हैं शिखा, तो बहुजन समाज पार्टी ने यमुना एक्सप्रेसवे दिया था 2007 के चुनाव के दौरान, वो रिपीट कर जाते हैं।
जी
2012 में अखिलेश यादव ने आगरा एक्सप्रेसवे दिया था, वो भी रिपीट कर जाते हैं। उन्होंने बहुत कुछ दिया उत्तर प्रदेश को, जैसा वो कहते हैं कि एकाना स्टेडियम हो गया या बाकी चीज़ें हो गई।
बिल्कुल
तो अगर विकास के नाम पर सरकारें रिपीट कर जाती तो ये इसका उदाहरण हम पहले भी देख सकते थे। तो अगर कोई ये कह रहा है कि हमने पूर्वांचल एक्सप्रेसवे दे दिया, क्योंकि बीजेपी कह रही है कि हमने पूर्वांचल एक्सप्रेस दे दिया, हमने इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत कर दिया, हमने किसानों के लिए काफ़ी कुछ किया है, तो विकास के नाम पर वोट देना ये उत्तर प्रदेश का चलन नहीं रहा है। उत्तर प्रदेश में जो वोटिंग होती है वो कहीं ना कहीं प्रत्याशी के चेहरे पर, पार्टी के चेहरे पर, जात धर्म के नाम पर भी वोटिंग होती आई है बीते दिनों में हम देखें तो, चुनाव में अगर हम देखें तो ये सबसे अहम रोल निभाते हैं उत्तर प्रदेश के चुनाव में।
बिल्कुल
हालांकि इस बार देखना ये होगा कि बीजेपी ने जो काम किया है, पूर्वांचल एक्सप्रेसवे की बात कर ली जाए या फिर आज प्रधानमंत्री गोरखपुर रहेंगे, वहां भी कई करोड़ों की सौगात जो है वो जनता को देने वाले हैं।
जी बिल्कुल
तो ये देखना अहम होगा कि क्या इस बार विकास के मुद्दे पर, क्योंकि लगातार बीजेपी फोकस करे हुए है, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ऐसा कोई दिन नहीं बीत रहा है जब वो अलग अलग जिलों में नहीं जा रहे हैं और सौगातें नहीं दे रहे हैं जनता को।
बिल्कुल
तो पूरी कोशिश है बीजेपी की कि इस बार फोकस करके कुछ भी करके जो विकास की गति है उसे बढ़ाया जाए और विकास के नाम पर जनता से वोट लिया जाए। लेकिन देखना ही होगा कि क्या इस बार उत्तर प्रदेश की जनता, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जनता कभी भी दिमाग से वोट नहीं देती है, वो दिल से वोट देती है और वो सिंपैथी के नाम पर, वो एंटी इनकम्बेंसी के नाम पर, वो अपनी समस्याओं के नाम पर वोट देती आई है।
जी बिल्कुल।
लेकिन बीते कुछ चुनाव में अगर हम देखें तो जात धर्म के नाम पर वोट बटे हैं। इस बार ये देखना होगा कि क्या कौन कौन से वो प्रमुख मुद्दे रहेंगे। हालांकि कई सारी जो नाराजगी है सरकार के खिलाफ लोगों की है, जिसमें बेरोजगारी हो गई, महंगाई हो गई, कोरोना का अभी खौफ लोगों ने नहीं भूला है, 69,000 शिक्षक भर्ती हो गया, 22,000 शिक्षक भर्ती हो गया, इस तरह के जो प्रमुख मुद्दे हैं वो कहीं ना कहीं लगातार सरकार के खिलाफ खड़े हैं और इसमें सरकार को समस्या हो सकती है।
जी जी बिल्कुल।
लेकिन आने वाला चुनाव कौन कौन सी प्रमुख बातें, क्योंकि कृषि कानून अगर वापस हो सकता है तो इस तरह के मुद्दों पर भी सरकार ने कहीं ना कहीं कुछ रोड मैप बनाए होगा, कुछ तैयारियां करी होंगी, तो ये देखना अहम है।
जी बिल्कुल। तो बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता नितिन जुड़े थे। तो अभी यही देखना होगा कि इस बार का चुनाव किन चीजों पे होता है, कि जाति धर्म पे ही आधारित रहेगा इस बार भी उत्तर प्रदेश का चुनाव या फिर विकास को देखते हुए सत्ता बनाई जाएगी। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.